आपने भाषा देखी होगी अखिलेश जी की, ए पुलिस वालों, ए पुलिस वालों, कैसे बोला क्या? और एटीएस और पुलिस पर प्रश्न चिन्ह खड़े किए और उनकी जांच पर भी प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। मैं तो दो बातें आपके सामने और रखना चाहता हूं कि akhilesh ने ठाना है आतंकियों को बचाना है। ये कब ठान लिया था? 2012 के उत्तर प्रदेश के चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के मैनिफेस्टो में सीधे-सीधे लिखा था, और सीधे जो लिखा था वो क्या लिखा था कि मुस्लिम युवाओं के खिलाफ आतंकवादी जो चार्जेस हैं आतंकवाद के, उसको वापस लेंगे। 2012 में समाजवादी पार्टी के मैनिफेस्टो में कहा गया। और 2013 में सत्ता में आने के बाद akhilesh जी ने, लेकिन उससे पहले क्या कहा मैं एक बार आपको पढ़ के बता दूं। 2012 के मैनिफेस्टो में समाजवादी पार्टी देश की पहली ऐसी पार्टी थी, कोई पॉलिटिकल पार्टी की, जिसने मैनिफेस्टो में वायदा किया था कि मुस्लिम युवाओं को टेरर चार्ज को छोड़ दिया जाएगा, वापस लेने की बात कही थी। और क्या कहा था कि जिन लोगों ने ये चार्जेस लगाए हैं ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ सपा की सरकार कार्रवाई करेगी। यानी कि पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई और आतंकवाद को बढ़ावा देने को छुट्टी देने के बाद akhilesh जी उस समय करते थे। और जैसे सत्ता में आए 2013 में चार्जेस ड्रॉप कर दिए, कोर्ट चले गए, जांच नहीं की akhilesh जी की सरकार ने, सीधा कोर्ट में जाके चार्जेस ड्रॉप करने की बात कही। कोर्ट ने उसका संज्ञान लिया, कोर्ट ने संज्ञान लिया और क्या कहा कोर्ट ने कि आज आतंकियों को छोड़ दोगे तो क्या कल उनको पद्म भूषण दोगे? और मैं उनका, आपका जो जज साहब ने कहा, मैं आपको उसका पढ़ के सुना देता हूं। जो बेंच था जस्टिस आर के अग्रवाल जी का और justice R S R Maurya ji का, I like to quote, I quote, today you are withdrawing cases against them, tomorrow will you give them Padma Bhushan? I unquote.
ये उस समय के डबल बेंच ने कहा, जजेस ने कहा। ये अपने आप में अखिलेश यादव जी पर, समाजवादी पार्टी पर बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। ये कौन लोग हैं जिन्होंने लखनऊ में, बनारस में, अयोध्या में, रामपुर में बम धमाके किए, उनके खिलाफ मुस्लिम युवकों के आतंकी जो चार्जेस हैं उनको वापस लेने के बाद उस समय अखिलेश यादव जी ने कही और करने का काम भी किया। ये तो भला हो कोर्ट ने उसका संज्ञान लिया। ये यात्रा यही नहीं रुकती। मैं एक और, आज जब चुनाव आए तो अखिलेश जी कहते हैं हम अयोध्या में जमीन लेकर देंगे, बनारस में जमीन लेकर देंगे, पांच घर खरीद के देंगे। मुंह में राम बगल में आतंकी, ये अखिलेश यादव जी की सोच है। तुष्टिकरण की राजनीति का एक और उदाहरण आपके सामने देखने को मिलता है। और ये तो जवानों की शहादत पर सवाल उठाते हैं, एटीएस और पुलिस पर सवाल उठाते हैं और आतंकियों को घर पर बिरयानी खाने बुलाते हैं, उनके समर्थकों को बुलाते हैं। मैंने फोटो भी आपको दिखाई क्या हाल है। इसलिए तो मोदी जी कहते हैं लाल टोपी मतलब रेड अलर्ट। ये लाल टोपी रेड अलर्ट है और इससे बड़ा अलर्ट उत्तर प्रदेश के लिए और क्या होगा। चुनाव के समय उत्तर प्रदेश की जनता को यह तय करना होगा और यह निर्णय भी करना है कि ये समाजवादी नहीं समाज विरोधी हैं। अगर आप अगले भी उदाहरण देखेंगे तो उसमें भी स्पष्ट तौर पर आपको नजर आएगा, केवल अकेले अखिलेश यादव जी नहीं, आजम खान हो, अबू आजम हो, ऐसे इनके बड़े नेता सब पुलिस वाले शहादत उनके घर पे नहीं गए, जिनको आतंकवादी होने के आरोप में पकड़ा गया उनके घर पर उन लोगों के परिवारों से मिलने गए। ये आतंकवादियों को, उनके परिवारों को संरक्षण देने का काम सपा करती है, भाजपा जीरो टॉलरेंस की नीति के साथ चलती है। यही नहीं, मोदी जी ने आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस को देश के अंदर तो किया ही, मुख्यमंत्री रहते हुए भी, प्रधानमंत्री बनकर भी। मुख्यमंत्री थे तो अहमदाबाद के बम ब्लास्ट, सीरियल ब्लास्ट के खिलाफ कार्रवाई की। छब्बीस ग्यारह का हमला हुआ तो मुंबई जाकर स्वयं वहां पर भी गए, और जब प्रधानमंत्री बने तो दुनिया भर के नेताओं के साथ आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति को मोदी जी ने आगे बढ़ाया है और आगे बढ़ाएंगे। पिछले सात वर्षों में देखिए सैकड़ों आतंकवादियों को मार गिराया, आतंकवादी हमलों को यहां पर अंजाम नहीं देने दिया है। ये भाजपा का जीरो टॉलरेंस आतंकवाद के खिलाफ है।
अगर आप, मैं लंबा इस पे नहीं जाना चाहता, लेकिन एक के बाद दूसरे उदाहरण देखेंगे, सब लंबी सूची आपके सामने आती है कैसे समाजवादी पार्टी ने और कांग्रेस ने भी। बाटला हाउस कांड तो आप भूले नहीं होंगे। मोहन चंद शर्मा जी, इंस्पेक्टर मोहन चंद शर्मा जी की शहादत पर सपा और कांग्रेस ने प्रश्न चिन्ह खड़ा किया था और कांग्रेस के दिग्गज नेताओं ने कहा था कि सोनिया जी उन गुनहगारों के घरों पर जाकर फूट फूट कर रोई थी, लेकिन सोनिया जी राहुल गांधी जी के पास शहीद मोहनचंद शर्मा जी के घर जाने का समय नहीं था, ना ना अखिलेश जी के पास था, न उनके बाकी नेताओं के पास था। ऐसे कई प्रूफ आपके सामने हैं जहां रामपुर के सीआरपीएफ कैंप पर अटैक करने के, जहां पर सात सीआरपीएफ के हमारे जवान शहीद हो गए थे, उसमें भी akhilesh yadav जी ने उनके केसों को वापस करने की बात कही जो लोग उसमें इन्वॉल्व थे। इसी तरह से ही समाजवादी पार्टी के ऊपर आरोप और कई ऐसे लेख लिखे गए कि सिम्मी के ऊपर बैन नहीं लगाने के लिए समाजवादी पार्टी ने कहा। अलकायदा के जो ऑपरेटिव लखनऊ में पकड़े गए तो इन्होंने सवाल खड़े कर दिए पुलिस की जांच पर और एटीएस पर। ये अपने आप में दिखाते हैं इनका आतंकी प्रेम। राम नरेश यादव जी हों और बाकी जो नेता हों, उन्होंने तो समय समय पर, मैं बाकियों के कहना ना लूं, ये सब लोगों ने बार बार कहीं ना कहीं आतंकवाद, आतंकवादियों को संरक्षण देने की बात कही है। दूसरी ओर भाजपा ने जीरो टॉलरेंस की बात कही है। इतना ही कहते हुए मैं अपनी बात को समाप्त करना चाहूंगा, लेकिन एक बात जरूर कहूंगा, ये जो मिस्टर समाजवादी पार्टी है, इनके परिवार का अहमदाबाद, अहमदाबाद सीरियल ब्लास्ट के साथ सीधा कनेक्शन है और सीधा कनेक्शन समाजवादी पार्टी के नेताओं के साथ भी है। इस पर अखिलेश जी से मैं जवाब चाहता हूं, उनकी चुप्पी क्यों है? न्यायालय के जो निर्णय आया है, आदेश आए हैं, उसके ऊपर भी इनकी चुप्पी क्यों है?
आप लोगों का कोई प्रश्न हो तो आप एक एक करके पूछ सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
बताइए।
कि अमित शाह जी ने जिस तरह से केजरीवाल के जांच कराने की कही बात कही है चंडीगढ़ लेटर पर, तो ये जो आरोप लग रहे हैं तो इसकी भी जांच कराए केंद्र सरकार समाजवादी पार्टी के पास जो।
देखिए, शायद तीसरी कड़ी में बोलना भूल गया था, आपने बताया है। सोनिया जी तो रोई ही थी, जाकर उन आतंकवादियों के परिवारों के पास जाकर akhilesh yadav जी खुले में समर्थन देते फिरते हैं उन परिवारों को और पुलिस पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। आपने अरविंद केजरीवाल जी की बात कही, इनको भी रात बिताने का टाइम कहीं और नहीं, खालिस्तान के समर्थकों के घरों पर जाकर मिला और ये आरोप उनके ऊपर किसी और ने नहीं, उनके ही अपने फाउंडर मेंबर्स ने एएपी के लगाए। एएपी मतलब अरविंद एंटी पंजाब, उनके खिलाफ लगाया। वहां पर भी जांच करने की बात गृह मंत्री जी ने कही है और यहां तो पूरी जांच अमित शाह जी ने उस समय से लेकर आज जो ये निर्णय आया है उस समय की सही जांच और कोर्ट ने भी उसको सच साबित करके फांसी की सजा सुनाने का काम भी किया है। मैं तो यही कहूंगा, वही हवा है वही सपा है, दंगाइयों का हाथ आतंकियों का साथ।